आपने ये बात सुनी होगी कि लोग कहते हैं कि काम बोलता है, और एग्जैक्टली ये बात आज साबित हो गई है। हमारे साथ हैं शैफ कविता जी। कविता जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे radio स्टेशन।
नमस्कार दर्शकों, मैं शेफ़ कविता सिंह। अ, सबसे पहले मैं अ, सभी लेडीज़ को हैप्पी womensday कहूँगी और मैं मतलब अपने शब्दों में इसे बयान नहीं कर सकती कि मैं किन कठिनाइयों से आज यहाँ पर हूँ, क्योंकि लाइफ में कठिनाइयाँ देखिए सभी के पास आती हैं। ऐसा नहीं है बिना परेशानी बिना कठिनाई के किसी की लाइफ हो जाए, लेकिन किसी की कम किसी की ज़्यादा और किसी की ऐसी जो हम कल्पना नहीं कर सकते। सो मेरे साथ वही चीज़ें कठिनाइयों का सामना किया जिसे आप सुनकर कल्पना नहीं कर सकते। तो मैं यही कहूँगी कि किसी भी तरह का काम हो, हम लेडीज़ में वो पावर है, अगर हमने ये चीज़ सोच ली कि ये हम कर सकते हैं तो कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात सारी लेडीज़ को एक ही चीज़ कहूँगी कि अपने आत्मविश्वास को पहचानिए, अपनी शक्ति को पहचानिए, अपने पावर को पहचानिए। सबसे पहले हमें ज़रूरत है अपने आप को पहचानने की। आप मुझे मोटिवेट कर देंगी, चार अच्छी बातें बताएंगी, थोड़ी देर लगेगा कि हाँ यार इन्होंने ये चीज़ मुझे बताई, ये मुझे करना है। लेकिन जब तक आपकी खुद की आवाज़ आपको नहीं बोलेगी तब तक किसी के लाख समझाने से भी आप नहीं समझोगे। सो वही काम करती हूँ मैं। मैं अपनी खुद की आवाज़ जब मुझे कहती है ये चीज़ तुम कर सकती हो, मैंने ऐसा अपने आप को पॉजिटिव रखा है कि दुनिया का कोई ऐसा काम नहीं है कि मैं नहीं कर सकती। हमेशा मेरे दिल की मन की यही आवाज़ आती है। तो पहले अपने आप को पहचानिए। लोग तो हैं आपको हमेशा मोटिवेट करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन जब तक आप नहीं करोगे, वो चार लोग आए कहकर चले गए, आपने अनसुना कर दिया, चली गई चीज़।
बिल्कुल।
अपने आप का आत्मविश्वास सबसे बड़ी चीज़ है। सो कठिनाइयों में ये सबसे ज़्यादा सपोर्ट करता है आपको।
अच्छा कविता जी, जब आपने शुरुआत की, मैं जानना चाहती हूँ कि आपकी जर्नी कहाँ से शुरू हुई और वो स्ट्रगल कैसा रहा और फैमिली का सपोर्ट कैसा रहा, ये सारी चीज़ें आप हमें बताएं।
बिल्कुल। देखिए, कहते हैं पूरी ज़िंदगी की कहानी हम एक बयान तो नहीं कर सकते, लेकिन मैं बहुत कम टाइम में बहुत कम लफ्ज़ों में आपको बयान करूंगी कि जैसे मैंने अभी बोला ना, अपने आत्मनिर्भरता और अपने आत्मविश्वास की बात, उन्हीं सब चीज़ों को लेकर मैं चली। बहुत कम एज में मेरी शादी हो गई, उन्नीस साल में ट्वेल्थ पास करके बस रिश्ता आया, चट मंगनी पट ब्याह वाला काम हुआ, शादी हो गई, ससुराल में आई, बड़ी बहू थी। और एक चीज़ थी मेरे साथ कि मैं मतलब मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती थी, बट जो इन लॉज वगैरह थे उन्होंने देखा कि लड़की अच्छी है, पढ़ी लिखी है, मतलब अब उस टाइम पे ट्वेल्थ ही बहुत माना जाता था, अगर आज से आप तेईस साल पहले जाओ आप, मेरी शादी को तेईस साल हो गए थे, तो ये था कि पढ़ी लिखी है और इसको सब कुछ आता है। क्योंकि मुझे शुरू से ही ना गाना बजाना, खाना और डांस, सिंगिंग, एवरीथिंग, मतलब सब चीज़ों का शौक था। शादी हुई, ससुराल में आई, बड़ी बहू थी, जिम्मेदारियों में अपना जो है वो बिजी हो गई, नहीं समझ में आया, चल रही थी ज़िंदगी जैसे भी थी मतलब, लेकिन बहुत अरमान तब भी थे क्योंकि मैं अपने स्कूल टाइम में स्पोर्ट लाइन में थी, तो बहुत सारे अरमान थे। वो कहीं ना कहीं लगता था क्या ये घूंघट में हूँ मैं, मतलब लाइफ मेरी ख़त्म, बस ये झाड़ू पोछा बर्तन कपड़ा और यही सब करना है, सुबह उठो नाश्ता खाना। तो अंदर से बहुत लगता था कि क्या शादी के बाद लड़कियों की लाइफ ख़त्म, बस अब आप उस दायरे में रहिए, यहाँ आपका दायरा ख़त्म, आपके जो भी सपने थे अरमान थे वो ख़त्म है आपके। ठीक है, चल रही थी ज़िंदगी, सोचती थी अब मम्मी ने शादी करी है, बिकॉज जब मेरी माँ ने हम भाई बहनों को पाला था, मेरे पापा नहीं थे, बहुत छोटे थे हम लोग, तो पापा एक्सपायर हो गए थे। मम्मी ने जो है वो लोगों के घर में खाना वगैरह बनाकर, शादी में खाना बनाकर हम भाई बहनों को पाला पोसा। तो उस टाइम हम इतना कह भी नहीं सकते थे मम्मी से कि मम्मी मेरी शादी मत करो, अभी मैं छोटी हूँ, ये वो रिश्ता आया भाई करना है, हो गया। चल रही थी लाइफ। सडनली मेरी लाइफ में, बिकॉज जैसे मेरे सारे सपने तो देखिए शादी के बाद ख़त्म ही हो गए। मैं बहुत बहुत सपने देखती थी, मैं थोड़ी सी ना जैसे कहते ना वो इमेजिनेशन और फिल्मी वाली थी, मेरे को ये करना, मेरे को वो करना, मैं ये बनूंगी वो बनूंगी।
इमेजिनेशन
सो वो तो ख़त्म हो गए, लेकिन सडनली मेरी लाइफ में एक ऐसा टर्न आया जिसकी कल्पना कर नहीं सकती थी। एक एक्सीडेंट केस में मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई 2011 में। 2000 में मेरी शादी हुई थी, 10 साल मतलब आप समझ रहे शादी के, और उसके बाद 11वीं साल में ये मेरे साथ हुआ। तो मुझे कुछ नहीं समझ आया, मैं मतलब ब्लैंक हो गई थी कि मेरे साथ क्या हो गया, कुछ नहीं समझ में आया। बस एक ही चीज़ सोची कि अपने घर तो जाऊंगी नहीं, मम्मी को मैं किसी तरह की कोई तकलीफ़ देना नहीं चाहती हूँ, जो भी होगा ससुराल में रहूँगी। लेकिन एक कहते हैं ना, कुछ पुराने रीति रिवाज ऐसे बनाए गए हैं कि अगर ससुराल में हस्बैंड नहीं तो आपकी भी पूछ नहीं है वहाँ पर। कई कई घरों में तो देखिए ऐसा होता है हस्बैंड के होते हुए भी नहीं होती है, तो ना होने पर फिर आपकी कोई वैल्यू नहीं रहती है। सो उसी तरह से मुझे ट्रीट किया जा रहा था, मेरी कोई वैल्यू नहीं थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी लाइफ मतलब ये क्या हो गई, मतलब ना मैं चीख के रो सकती थी, ना मैं चिल्ला सकती थी, ना अपनी माँ से कह सकती थी कि मेरे ऊपर क्या बीत रही, क्योंकि हर पल मेरी आंखों में मेरी माँ का चेहरा आता था कि अगर मैं रोती हूँ तो मेरी माँ सोचेगी कि मेरी बेटी के साथ ही क्या हो गया ज़िंदगी खत्म। मैं उनके पास नहीं जाके रहना चाहती थी कि वो डेली मुझे देख देख कर, एक विडो बेटी एक माँ के सामने रहे, आप सोचो, इमेजिन करो उस माँ के ऊपर क्या बीत रही होगी कि इतनी छोटी सी उम्र में मेरी बेटी के साथ ये हो गया। सो, मैंने बस अपने मन में ठाना कि मैं ससुराल में ही रहूँगी, यहाँ आई थी यहीं से जाऊँगी। मैं अपने बच्चों को भी नहीं कि मैं, देखिए मायका है, I know कि मम्मी है, लेकिन मायके में आप कितने टाइम रह लोगे। तो मेरे अंदर ये था कि मुझे अपने बच्चों को किसी के ऊपर वाली ज़िंदगी नहीं, कि जब मायके में मान लीजिए चलिए मम्मी सब कर रही, लेकिन हो सकता है भाई भाभी एक महीने दो महीने एक साल खिला दे, एक दिन ऐसा आएगा कि मेरे बच्चे ने कहा ये चीज़ चाहिए तो कहा जाएगा नहीं अभी नहीं, बस इतनी थी, अब नहीं।
या बहुत खर्चे बढ़ रहे हैं या ऐसा है, तो मैं नहीं चाह रही थी कि ऐसी चीज़ों को फेस करना पड़े। मैंने कहा मैं अपने ससुराल में ही रहूँगी और यहीं से जो कुछ करना है वो करूँगी, मैं अपने मायके नहीं जाऊँगी। एक अलग मिसाल कायम करूँगी, अपने बच्चों को खुद अपने दम पर पाल पोस कर बड़ा करूँगी, वो भी ससुराल में रहकर। ससुराल वालों से भी कह दिया था मत दीजिए आप सपोर्ट मत करिए, अब मैं यहीं रहूँगी और अपने बच्चों को अपने दम पर पाल पोस के दिखाऊंगी। और उनसे एक चीज़ मैंने और बोली थी, वो मैंने करके दिखाई कि एक दिन ऐसा आएगा कि आप लोग बहू नहीं, ये बोलोगे कि ये बेटे की तरह है मेरी। और इस कुकिंग के ज़रिए मेरी जर्नी शुरू हुई। दो हज़ार बारह से कुकिंग कंपटीशन में विनर बनी और ऐसा चैलेंज था कि शेफ़ ने दिया था कि पंद्रह मिनट में ये डिश मैंने बनाई है और आप इसे इतने पीरियड में बनाइए। मैंने शेफ़ से जल्दी बना दी। शेफ़ के भी कमेंट्स थे कि I don't believe this कि ये डिश मैंने नहीं बनाई है, मुझे अपने हाथों की लग रही। सो वो पहले मेरा मुकाम था मेरी जर्नी का कि मैं विनर बनी, मेरे अंदर एक हौसला आया और कि मैं अपने इस खाने के ज़रिए शायद बहुत कुछ कर सकती। सो बस बेलन और कल्चर मैंने अपने हाथ में पकड़ी और निकल पड़ी अपनी इस मंजिल पर। लगातार 2012 के बाद 13, 14, 15, 16 में बड़े बड़े कंपटीशन में विनर बनी। मीडिया ने वॉच किया कि ये लगातार मेहनत कर रही है। जैसे एक होता ना किसी भी तरह का फील्ड का कंपटीशन हो, सपोज दें स्पोर्ट्स का है, आपने दो बार पार्टिसिपेट कर लिया, आपने कहा यार अब कर लिया, अब नहीं, आपने कदम रोक लिए। मैंने कदम नहीं रोके, मैंने जो कदम बढ़ाए मैं बढ़ती गई, मैंने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं कि मेरी लाइफ के साथ हुआ क्या। मैं अपनी लाइफ को भूल गई, सिर्फ अपने बच्चों को समर्पित कर दी और लगातार गई। तो मीडिया ने वॉच किया, फिर धीरे धीरे करके मीडिया मुझे एज अ जज, as a chief guest, as a V I P guest ये इनवाइट करने लगी। पहले kanpur, फिर kanpur से बाहर मुझे मीडिया लेके जाती थी। बड़ी बड़ी कंपनियों की मैं आज के टाइम पे एसोसिएट शेफ हूँ, उन्हें मेरा काम, क्योंकि हर इंसान, मैं एक चीज़ कहूँगी कि अपने काम से पहचान बनाओ। मतलब आज के टाइम लोग ये कहते हैं कि यार कुकिंग सीखना है तो सिर्फ कविता मैम से सीखना, तो मेरे काम ना, मेरे चेहरा नहीं देख कर कि यार चलो यार सेलिब्रिटी शेफ है उनके पास चलते, नहीं, मेरे काम के वजह से मेरे पास लोग आते हैं।
एग्जैक्टली,
तो काम से आप जिस दिन पहचान बना लोगी उस दिन आपकी पहचान को कोई रोक नहीं सकता है।
बिल्कुल, और उस काम से प्यार भी होना बहुत।
बिल्कुल, प्यार भी होना, मतलब आज के टाइम में मुझसे सब कहते हैं कि मैम आप, मतलब आपको मन नहीं करता कि आप, मैं रियल में, मैं आप कभी भी पर्सनल ना घूमने जाती हूँ, ना मैं पार्टियाँ करती हूँ, ना मैंने फ्रेंड सर्कल बनाया, बिकॉज मेरा जो फ्रेंड है वो मेरे student है। मैं आपको रियल बताऊँ, लोग होते हैं कि यार वो फ्रेंड्स के साथ चलो यहाँ मस्ती करने चलते हैं, आज नाइट आउट करते हैं, आज क्लब चलते हैं, आज किटी पार्टी। मैंने ये सब चीज़ों से दूर हूँ, क्योंकि अगर मैं इन चीज़ में एंगेज होती तो मैं अपने मकसद से भटकती, मैं अपने बच्चों के लिए जो मैंने सोच के रखा था मैं उससे भटकती। सो, मेरा काम, मेरा एंजॉयमेंट, मेरा जो मतलब एक कहते हैं ना एक हैप्पी प्लेस मेरी अकेडमी है और मेरे सारे student मेरे फ्रेंड्स हैं। मेरे को मस्ती करनी होती मैं क्लास में कर लेती, मेरे को पार्टी करनी होती मैं क्लास में कर लेती, चलो क्लास करते वही आज पार्टी करते हैं, मैं वहाँ समोसा मंगाते हैं, मैं वहाँ ये मंगाते हैं, मतलब एक पार्टी जैसा होता है ना, बाहर का क्रेज होता है, चलो ये चीज़ है। सो मैंने अपने आप को उस काम में ऐसे ढाल रखा है कि मैं दिन रात, और आज के टाइम में आप अगर कहो कि मेरे से कि मैम आपको एक दिन लगातार काम करना, आप मेरे चेहरे पे जैसे आज मैं अभी इतनी आपको लग रही होगी ना मैम एकदम फ्रेश मुस्कुराती हुई ये सब, मैं आपको हमेशा ऐसे मिलूँ क्योंकि लोग मुझसे यही कहते हैं कि मैम आपकी स्माइल हमें और आपकी बातें हमें बहुत मोटिवेट करती। तो मुझे लगता है कि आप अगर किसी के वजह बन रहे हो तो पहले आपको अपने आप को ठीक रखना पड़ेगा। मैं हमेशा हैप्पी रहती हूँ इसीलिए कि लोग ये कहते हैं कि नहीं मैम आपसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। जब कोई परेशानी आती है या कुछ हम वो रहते हैं ना तो आपके बारे में सोचते हैं, नहीं मैम ने ये कहा था, तो हमारे अंदर भी वो एनर्जी आ जाती है। तो आपको अपने काम से प्यार होना चाहिए। उसके बाद अगर आपसे लोगों को खुशी मिल रही है तो पहले आपको अपने आप को अच्छा रखना पड़ेगा ना। सो मैं हमेशा हैप्पी रहती हूँ ऑल टाइम।
एग्जैक्टली, बिल्कुल, और हैप्पी रहना बहुत ज़रूरी है। अच्छा कविता जी, ऐसा आपको कब लगा होगा, जैसे कि हर किसी की लाइफ में जब वो अपनी मंजिल को पाना चाहता है या करीब रहता है तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो उसको पीछे धकेलती हैं कि नहीं ये आगे नहीं बढ़ना चाहती, ये पीछे ही रह जाए, चाहे वो फैमिली हो या फिर कोई फ्रेंड सर्कल हो। आपकी लाइफ में ऐसा कौन सा मोमेंट था जो आपके लिए बहुत, मतलब आपके हस्बैंड के डेथ से भी ज़्यादा वो डिफ़िकल्ट था?
डिफ़िकल्ट था बहुत जब मैं धीरे धीरे थोड़ा आगे बढ़ने लगी और जब आगे बढ़ने लगी और सबसे ज़्यादा मेरे पास सोच आई जब मुझे सिटी से बाहर जाना पड़ता था, तब मुझे लगता था कि शायद अब मैं नहीं कर पाऊँगी, मैं कैसे अपने बच्चों को छोड़कर, मतलब मैं अगर मैं बोलूँ तो आगरा, बनारस, झांसी और लखनऊ, अलीगढ़ और इलाहाबाद, मतलब आए दिन मुझे कंपनियों के साथ और मीडिया के साथ जाना पड़ता था। तो कई बार ऐसा हुआ कि मैं हिम्मत सी हारी कि मुझे लग रहा था कि बच्चों को मैं मतलब बहुत कम टाइम दे पा रही हूँ, बहुत कम देख पा रही, लेकिन नहीं, हिम्मत मैंने नहीं तोड़ी अपनी कि नहीं मुझे ये करना ही है, जब मैं ये करूँगी तभी मैं बच्चों को उनका फ्यूचर दे पाऊँगी। तो बहुत बार ऐसा टाइम आया कि मैं अब नहीं कर सकती, लेकिन मैंने सडनली अपने आप को खड़ा किया कि नहीं, वो एक जो पल आया था मेरी लाइफ में, अगर आज मैं कमज़ोर पड़ जाऊंगी तो जो मेरे इतने टाइम का स्ट्रगल है वो सब बेकार हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, जब कविता जी देखिए कि चाहे कोई भी लड़की हो, चाहे वो शादीशुदा ना हो या फिर शादीशुदा हो या विडो हो, कोई भी महिला हो, हमारा समाज पुरुष प्रधान समाज है, तो कहीं भी अगर महिलाएं जाती हैं समाज में तो कहीं ना कहीं उन्हें किसी ना किसी ट्रोल का शिकार होना पड़ता है।
जी।
तो ऐसी सिचुएशन में आपके साथ भी हुई ही होगी, आम बात है, ये सबके साथ होती है।
बिल्कुल, श्योर श्योर, बिल्कुल
तो हम और भी बाकी महिलाओं के लिए ये जानना चाहते हैं कि आज आप इतने बड़े फेम में हो, तो आप हमें बताएं कि कैसे उन्हें उनसे आपने लड़ाई करी, कैसे आप उसे पार करके उस आगे बढ़े।
बिल्कुल। मेरे पास देखिए
कोई एक स्टोरी।
मेरी एकेडमी में जैसे इतने सारे student आते हैं तो कई मैरिड लेडीज़ होती हैं, वो यही कहती हैं कि मैम कुछ करना चाहते हैं मगर कर नहीं पाते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने बहुत सामना किया है लोगों का, जैसे पहले तो जब मैं आपको बताऊं कि वो पल होता था जब मुझे लगता था मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लूँ। मैं फैक्ट आपको बात बता रही, जब मैं कहीं जाती थी स्टार्टिंग में, मतलब फैमिली के साथ, इन लॉज वगैरह के साथ कहीं पर, तो वो एक जो अलग तरह से ट्रीट किया जाता था ना कि मैं थोड़ा दूर खड़ी रहूँ, ठीक है, या मैं कलरफुल कपड़े नहीं पहनूँ, मतलब ये चीज़ें फेस करी, मतलब आप वाइट कपड़े पहनो या यस, मैंने ये फेस करी है, ठीक है, आप ये चीज़, या फिर वो वहाँ पे पूजा हो रही है तो ये अच्छा काम है तो आप थोड़ा दूर रहिए, या शादी में गए, आप फैमिली वगैरह और सबकी शादी में गए तो ये काम आप नहीं कर सकती हो तो आप थोड़ा वो, तो उस टाइम ऐसा लगता कि लग रहा था कि अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर लूँ।
एग्जैक्टली आपने करी है ये चीज़?
रोती थी आईने में जब अपनी शक्ल देखती थी तो लगता क्या कि मतलब मैं क्या हूँ, मतलब कोई वैल्यू नहीं है अब मेरी, मतलब मेरी लाइफ ख़त्म हो गई है। इन चीज़ों को बहुत टूटती थी, लगता था जैसे नहीं एक चीख कर रो लूँ, चीख कर रो लूँ, चिल्ला लूँ, मतलब ये चीज़ें देख कर वो मतलब एहसास होता था। आज के टाइम में नहीं होता मुझे, मैं आपको बताऊँ कि मैं एक विडो हूँ, मैं आपको एक रियल चीज़ बता रही। उस टाइम में तो पल पल मुझे खचोड़ती थी चीज़ें कि मैं एक विडो हूँ, मैं एक विडो हूँ, मेरी लाइफ ख़त्म है। ऐसा लगता था नहीं तुम हंस नहीं सकते ज़्यादा, हंसना मत तुम ज़्यादा, नहीं नहीं तुमने ऐसे थोड़े से कलरफुल कपड़े कैसे पहने, अपने आप में लगता था ये कि और हाँ बिल्कुल कि ऐसी चीज़ है, तो लगता था कि इसको ख़त्म करनी।
और लोगों का भी ये बात।
तब उस टाइम पे आ, मतलब मैं बहुत नन्ही सी बिंदी लगाती थी। फिर मैंने सडनली अपने आप से एक चीज़ कही कि नहीं ना मैं आज के आज के बाद विडो हूँ, ना मैं मैरिड के कब मेरी मैरिज हुई थी मैं विडो हूँ, मैं एक इन बच्चों की जिम्मेदारी है मेरे ऊपर, मुझे इनको पालना पोसना है, तो मुझे अपने आप को खुश रखना। तो आज के टाइम पे बहुत सारी लेडीज़ फॉलो करती हैं मुझे, बिंदी लगाती है कि मैम आपकी वो बिंदी आपके चेहरे पर, मतलब एक हम आपका वो फेस देखते हैं तो हमें बहुत कुछ सा फील होता है। और तब मैंने ये कि ज़रूरी नहीं कि हमारे साथ लाइफ में ऐसा हो जाए तो हम हंस नहीं सकते, हम कलरफुल कपड़े नहीं पहन सकते, हम खुल के जी नहीं सकते। आपकी लाइफ ख़त्म नहीं हुई, आप अपनी लाइफ ख़त्म मत करिए। तब मैंने अपने आप को बनाया कि मुझे जो मन करेगा वो मैं पहनूंगी, जैसा मुझे रहना, क्योंकि मेरे खुशी चेहरे से मेरे बच्चों को खुशी मिलती है। तो मुझे समाज नहीं, और समाज को और रिश्ते नातेदारों को सिर्फ आप बदल सकते हो अपने सोचे।
एग्जैक्टली।
जब मैंने कुछ करने की ठानी, जब मेरा धीरे धीरे फील्ड में नाम हुआ, आज के टाइम में अपने रिलेशन में भी शादी वगैरह में जाती हूँ तो लोग आके पहले मुझे गले लगाते, अरे बेटा तुम आई आज बहुत खुशी हुई। अब कोई पहले बता, हमारे अगर बहुरिया बोलते हैं बहुत कि अरे बहुरिया आई है, अरे कविता बेटा तुम आई आज बहुत खुशी हुई है, आज तुमसे मिलने मिला।
हाँ।
आज के टाइम पे ये पोजीशन है कि रिश्ते नातेदार दूर दूर के जाते हैं तो वो खुश होते हैं, और एक टाइम था कि मैं एक कोने पे खड़ी रहती थी।
बिल्कुल।
तो अगर आप कुछ करने की सोच लोगे, और हर महिला को मैं कहूँगी सेल्फ डिपेंड, अपने पंख को उड़ान देने का हक है। हमें इस दुनिया की सोच बदलनी पड़ेगी, और सोच तभी बदलेगी जब तक कोई भी महिला पहल नहीं करेगी अपने आत्मविश्वास के लिए, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए। इतने पढ़े पढ़े लिखे लोग मेरे पास आते हैं, आप बिलीव नहीं करोगे, जो पढ़ाई के बाद घर में बैठ के बताइए चौका चूल्हा कर रहे हैं, माँ बाप ने पढ़ाया लिखाया, यार ठीक है, हर किसी को करना काम। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप सेल्फ डिपेंड के लिए ना आप घर गृहस्थी छोड़ दो, मैं भी तो करती हूँ। मैं आज भी इतनी बड़ी शेफ होकर और सब होकर मैं अपने बच्चों को, मेरे सारे student खाना मैं बनाती हूँ। मैं तो चार नौकर रख सकती हूँ ना, लेकिन नहीं, मैं, आप मैनेज करिए। हम, मैंने कहा ना कि हमारे अंदर वो पावर है, हम खुद नहीं पहचान पाते हैं। आप सब कुछ मैनेज करते, एक जेंट्स सिर्फ ऑफिस कर सकता है, सिर्फ वो ऑफिस जाएगा, घर आएगा, बस ये काम कर सकता है।
बिल्कुल।
लेकिन हम घर, बच्चे, फैमिली और काम सब कुछ कर सकते हैं। तो मैं करती, मैं यही कहती कि आप फैमिली को शिकायत का मौका मत दो कि भाई अब वो तो काम करने लगी है, अब भाई उसके तो अलग ही नखरे हैं और ये है वो है, वो मैम साहब बन गई है, ये वो आते हैं देखिए फैमिली में ऐसे। आप ऐसे नहीं, आप घर को भी देखिए और अपने आप को भी देखिए, अपनी ज़िंदगी ख़त्म मत करिए। मतलब माँ बाप ने पढ़ाया लिखाया सब कुछ हुआ, शादी के बाद ऐसा हर लेडीज़ को ऑलमोस्ट मैं आपको बताऊं लगता है कि शादी के बाद ज़िंदगी ख़त्म हो गई है।
बिल्कुल, जैसे आप ये बात कह रही हैं कि हर lady को लगता है और वाकई में लगता है।
जी।
और बहुत सारे लोग हैं कविता जी कि चाहे वो पढ़े लिखे हों, चाहे बहुत रिच फैमिली से बिलोंग क्यों ना करते हों, लेकिन कहीं ना कहीं आप उनकी मानसिकता को अगर ले लें, जैसे आप तो बहुत जगह जाती हैं, आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा, खुद आपको देखा। हम लोग ऐसा सोचते हैं, जो व्यक्ति घर में बैठा है वो सोचता है कि ये जितनी सारी चीज़ें होती हैं जिन महिलाओं के साथ शिक्षा की कमी होती है, जागरूकता की कमी होती है, या फिर वो खुद ही नहीं करना चाहती।
हम्म।
लेकिन ऐसा क्या लगता है कि ऐसा है?
नहीं, कुछ दोनों बातें होती हैं, कुछ करना नहीं चाहती वो तो क्या करना है यार, अब ठीक है सब है। शिक्षा, मैं ये भी नहीं कहूँगी कि शिक्षा कम हो, नहीं, मैं देखिए मैं ट्वेल्थ पास हूँ, लेकिन किसी भी फील्ड में आप मुझे उतार दीजिए, लोग बिलीव नहीं करते हैं कि ऐसा है इतने, because मैंने जो I H M की पढ़ाई खुद से करी वो टोटली इंग्लिश की बुक होती है। और अगर मैं बोलूँ तो मैं किसी से ये भी नहीं कहने में डरती हूँ कि मेरे टाइम में इतना इंग्लिश इंग्लिश का स्कोप नहीं था जब मैं स्कूल में पढ़ती थी और सारी चीज़ें। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि शिक्षा की कमी है इसलिए वो आगे नहीं बढ़ सकती है, ठीक है। अगर टैलेंट है तो टैलेंट आपका आगे होगा, आपकी शिक्षा पीछे। ऐसे ऐसे लोग भी हैं। उसके बाद तीनों चीज़ें आती हैं कि कुछ के पास टैलेंट है मगर उनको एक पुशअप नहीं मिल रहा है, उन्हें एक रास्ता नहीं मिल रहा है कि वो कैसे अपने कदम बढ़ाएं। एक होता है कि बहुत से ये सोच लेते यार हम तो पढ़े लिखे नहीं है तो हम ये सामना कैसे करेंगे, ये हमें पता ही नहीं ये चीज़ होगी कैसे, इससे रह जाती। और कुछ रह जाती है, मैं बोलूँ तो आलस है मेरे पास। मैंने कहा ना सब तरह के लोग आते हैं, अरे मैम क्या करना है, अब सब कुछ तो है ये, लेकिन यार सब कुछ है, आप एक चीज़ सोच के देखो आपके पास वो नहीं है जो आप डिजर्व करते हो, उसके लिए आपको कदम बढ़ाना पड़ेगा, अपने आप को एक पहचान दीजिए। कल मेरी एक student पहली बार उसका केक गया होगा, मैं आपको बता रही देखिए, और वो बहुत रिच फैमिली से है, मैं आपको ये भी बता दूं बहुत रिच फैमिली से है। चड्डा स्वीट हाउस गोविंद नगर में बहुत फेमस है, उनके कई रेस्टोरेंट हैं, कई बैंकवेट हैं, सब हैं। वो मेरे से सीख रही हैं। किस लिए सीख रही हैं कि आ, कुछ आना चाहिए।
नौकर और इन सब के ऊपर। देखिए सोच देखिए, मैंने कहा ना कितने बड़े घर की लेडीज़ की कि नहीं बच्चों को कुछ अच्छा बना के खिलाऊं, हस्बैंड को अच्छा बना के, ऐसे तो रेस्टोरेंट से शेफ को बुला ले और आ जाए चीज़ें। तो बस इस तरह से तो वो आई और पहला उसका केक ऑर्डर पर गया। हालांकि उसने पहला केक जब ऑर्डर पे दिया तो उसने बोला कि अभी मुझे कोई चार्ज नहीं चाहिए, आप ऐसे ही ले लीजिए। बट वो सामने वाले को इतना अच्छा लगा, उन्होंने अपने मन से उसको पैसे दिए। वो इतना खुश, इतना खुश कि मुझे फ़ोन किया और बोला कि आ, मैम मैं कल क्लास में आऊँगी और मैंने पहली कमाई हुई है, उस कमाई का आधा मैं आपको देना चाहती हूँ क्योंकि आप गुरु हो, आपने मुझे वो गुण दिया, मैंने वो केक बनाया, वो सामने से मैं बोल रही मुझे पैसे नहीं चाहिए, वो देकर गई। तो वो पहली कमाई, आप सोचिए पहली कमाई की उसको खुशी, उसके पास सब है, एवरीथिंग है, मगर उसे अपनी कमाई की वो जो मेहनत करके उसने केक बनाया और वो किसी को दिया और वो जो उसको मतलब रिटर्न में मिला, तो वो कल क्लास में आई, बोली मुझे इतनी खुशी, मैंने आधे पैसे भगवान को चढ़ाई कि ये मेरी पहली कमाई है, और आधा एक कहते हैं ना गुरु गोविंद दो करो काके लागू पाओ, किसी भी फील्ड का कोई भी गुरु हो, वो गुरु एक अगर आपने वैल्यू समझ ली, एक गुरु ही आपको बनाता है, चाहे स्कूल में teacher पढ़ाए, चाहे वो किसी भी फील्ड का गुरु हो।
हाँ।
तो वो आई तो मुझे भी खुशी हुई कि देखिए ये होती है खुशी, ये अमीर होने के बाद भी इसके अंदर है कि कुछ करना है, कुछ पीछे रह जाती है कि मैं पढ़ी लिखी नहीं, नहीं ये सोच बदल दीजिए, आप पढ़ी लिखी नहीं, आप बहुत कुछ कर सकते हो कि आप नहीं भी पढ़े लिखे हो तब भी कर सकते हो।
बिल्कुल यही चीज़ बदलनी है।
तो अपने आप को आपको ही आगे लाना है, और जिस दिन आप अपने आप को आगे लाओगे, जो लोग आपको कभी पूछते नहीं थे, उस दिन एक बार देखिए वो मुकाम आएगा कि आपके आगे पीछे घूमेंगे।
जैसे कि आज
या आज मैं अपने ससुराल में रहती हूँ, मेरे इन लॉ सब मुझे बहुत मानते हैं, बेटा बोलते हैं। मैं अपने ससुराल में आज शॉर्ट्स पहन के घूमती रहती हूँ, क्यों? क्योंकि जैसे बच्चे अपनी बेटी घूमती है ना, आज के टाइम पे सोच बदल गई, मैं आज वैसे रहती हूँ। मेरे ससुराल से कुछ गेस्ट वगैरह भी जैसे आ जाते हैं तो मैं जैसे हूँ, मैं चाहे वो लोअर टी शर्ट पहने हूँ, चाहे मैं शॉर्ट्स पहने हूँ, मैं वैसे मिलने आती हूँ उनसे। क्यों? क्योंकि मैं क्यों बदलूंगी, मैं आज ऐसे हूँ, मतलब जैसा मुझे रहना मैं वैसे हूँ, आप मुझे वैसे एक्सेप्ट करो। अब आज के टाइम में लोगों को ये नहीं कि तुम ये क्यों पहने, आज वो मुझे एक्सेप्ट किस चीज़ से कर रहे हैं, मैंने एक मुकाम बनाया, मैंने एक अपने समाज में, अगर मैं रियल बोलूँ तो मेरे समाज में शेफ लाइन में जो नाम बनाया है वो मैंने बनाया, अपने रिलेटिव्स में मैंने, चाहे वो मेरा मायके पक्ष हो चाहे वो ससुराल।
बना एग्जैक्टली।
तो आज मेरे पे ससुराल भी प्राउड करती है और जो रिलेटिव्स हैं वो भी जब शादी विवाह में मिलो वो प्राउड करते हैं। तो हर मैं womensday पे यही कहना चाहूँगी भाई कि अपने आप को पहचानो, अपनी नारी शक्ति को पहचानो और सारे काम करो और आगे बढ़ो।
बिल्कुल। और कविता जी ए- एक आखिरी सवाल कि जैसे कि बहुत सारी चीज़ें आपने बताई कि आपने कैसे स्ट्रगल किया, कैसे किया, लेकिन कोई एक ऐसी चीज़ बताइए जो आज तक आपने कभी शेयर ना किया हो और जो मतलब आपके दिल के बहुत करीब हो, जो बाकी महिलाओं के लिए इंस्पिरेशन हो।
जी। आ, बिल्कुल आपने सही कही। बस ए, एक सेकंड मेरे को मैं ऐसी चीज़ मतलब आप क्या सुनना चाहती हैं मुझे बताइए।
बिल्कुल, एक नहीं है, जैसे कि बताइए नहीं, कहने का मतलब कि एक ऐसी चीज़ जो आप अभी, वो कहते हैं ना कि हर व्यक्ति के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कहीं शेयर नहीं करता, और जो एक उसी से उस व्यक्ति को मोटिवेशन मिलता है जो उसके अंदर है, जो किसी से शेयर नहीं करता, मोटिवेशन उसको उसी से मिलता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं चाहती हूँ कि आप वही एक बात बताएं जो आप तक अभी तक कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे शेयर ना किया।
मैं मैं बिल्कुल मैं बिल्कुल शेयर करूँगी, बिल्कुल। हाँ, और रियल में मैंने नहीं किया, मैं आज करती हूँ आपसे, और मुझे आपसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा कि आज आपने मुझे रेडियो कनपुरिया में इनवाइट किया और ये womensday पे मैं मुझे बहुत खुशी हो रही कि मैं सारी लेडीज़ को ये सब बता पा रही हूँ।
एग्जैक्टली।
तो मैं जैसे मैंने कहा स्ट्रगल मैंने आपको सब सुनाया आपको कि किस तरह से मैं इस मुकाम पर आई हूँ। और दो बेटे हैं मेरे 21 और 22 साल के, उनको भी मैंने एक फील्ड में लगा दिया है, अपने बच्चों को भी सेटल कर दिया है। सो uh, मुझे जो चीज़ मैं तब से कर नहीं पाई हूँ जब से हस्बैंड की डेथ हुई है, मतलब मैं आपको बताऊँ, मेरे को ना चीख चीख के रोना है जो मैं कर नहीं पाई। रियल फैक्ट, बच्चे छोटे थे, मैं आपको बता रही हूँ, आज तक ये सभी सुन रहे होंगे मुझे, आप सभी देख रहे होंगे। रियल में जो एक मेरी चीज़ है जो मुझे अंदर ही अंदर परेशान करती है, भले ही मेरे चेहरे पे हमेशा स्माइल रहती है, लोगों की मैं मतलब मोटिवेशन हूँ, आइडियल हूँ, सब हूँ, लेकिन मेरे अंदर एक है कि मुझे वो दिन कब मिलेगा जब मुझे चीख चीख कर रोना है। तो मैं सोचती हूँ मैं कहाँ रोऊँ, मैं घर पे रोऊंगी तो सब परेशान होंगे, मैं सड़क पे जाके तो रोऊंगी नहीं, मैं कहाँ जाऊँ। मेरे को रियल में एक, चाहे आप कुछ भी कह लो, इस चीज़ को मैंने पहली बार प्लेटफॉर्म पे शेयर किया है कि मेरे अंदर है कि काश मुझे एक बार चीख चीख कर रोने मिल जाए, क्योंकि मैं अपने बारे में कभी सोच ही नहीं पाई हूँ। शादी से लेकर, जैसे बचपन से बताया ना कि मम्मी ने सफ़र किया तो लगता था कि वो जो अरमान है वो अंदर है। शादी हुई, सारे सपने फिर वहीं पे दब गए। हस्बैंड की डेथ के बाद मैं कर रही तो मुझे लग रहा मैंने अपनी पहचान तो बनाई, लेकिन कहीं ना कहीं मैं अपने आप को खो चुकी हूँ। मतलब मेरे लिए, मुझे मैं रियल फैक्ट बताऊं कि मुझे अपने लिए रोने का भी टाइम नहीं मिल रहा है, मुझे अपने लिए वक्त नहीं मिल रहा है, मैं वो चीज़ नहीं कर रही। तो अपने लिए मैं ये चीज़ करना चाहती हूँ, मैं आपको फैक्ट बताऊँ। अब ये दिन की मौका ये कब आएगा मुझे नहीं पता, बट एक मेरा सपना कह लो, इच्छा कह लो कि ये मेरे लिए कुछ करने के लिए अपने लिए है।
कविता जी, सच कहूँ मैं तो आपने जो बात कही है, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो आंसुओं की बदौलत ही आप इस मकाम तक आ गई, क्योंकि अगर आप उस वक्त अगर आपकी आंखों से एक आंसू भी अगर निकल गया होता तो शायद लगता है कि सब धुल गया होता।
एक्चुअली अभी भी है, कभी-कभी जैसे होता है, देखिए जब इतने स्ट्रगल से आओ तो कभी-कभी आ, मैं मतलब खामोशी में रोती हूँ, मैं आपको बताऊँ, खामोशी में रोती हूँ और सडनली मुझे लगा बच्चे आ रहे हैं, बेटा आ रहा है, फटाफट से आंसू, मतलब जैसे मैंने कहा ना कि मैं अपने लिए कुछ नहीं, आंसू भी मैं खुल के निकाल नहीं पाती हूँ, वो लगता बच्चा आ रहा नहीं, बच्चा परेशान हो जाएगा मुझे देखकर, ये चीज़ें हैं। तो बस यही है कि अब अगर कुछ करना है तो अपने लिए करना है। अभी मैंने जो किया वो बच्चों के लिए किया और सबके लिए किया, बट अपने लिए कुछ रहता है ऐसा। अभी मैं एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी, जैसे मैंने आपको बताया कि लेडीज़ को हिम्मत कभी नहीं हारना चाहिए। सो मैंने अभी रिसेंटली एक वर्ल्ड रिकॉर्ड अटैम्प्ट किया। वो क्यों किया मैं वो भी बताना चाहूँगी आपको। मैंने किया है आंखों पर सिक्स लेयर की पट्टी बांधकर और एक kilo vegetables baby corn cut किया, जो कि हार्ड होता है थोड़ा सा काटने में, उसको मैंने कट किया आंखों पे पट्टी बांधकर। अब हालांकि हमें होटल में करना नहीं है ये, लेकिन मैंने क्यों किया, मैंने क्या कहा, मैं हर वो काम अब अपने अंदर से सोच के करती कि मैं कर सकती। सपोज then आज मैं काम कर रही हूँ अच्छे से, इनकेस ऐसा हो कि मुझे कोई प्रॉब्लम हो गई या किसी भी फील्ड का कोई भी व्यक्ति है, मैं ये सभी के लिए मैसेज है, ठीक है, आप जिस भी फील्ड में हो और आपके साथ ऐसा कुछ हो जाता है, फिर आप सोच रहे हो कि यार अब तो मैं काम ही नहीं कर सकता हूँ, अब मैं कैसे करूँगा, यानी कि चाहे वो आइज़ हो चाहे हैंड हो, एवरीथिंग आपके बॉडी में कोई प्रॉब्लम हो जाती तो आप यही सोचोगे कि यार अब मैं काम नहीं कर सकता, अब मैं कैसे करूँगा। सो, वही एक एग्जाम्पल, एक मैसेज मैंने लोगों के लिए इस चॉपिंग कटिंग के जरिए बनाई है कि आप जिस फील्ड के हो, तो ये चॉपिंग वाला मैंने बनाया अपनी फील्ड के लिए, ठीक है, कि सपोज then मेरी आईज नहीं है, ठीक, अब मैं कैसे करूँगी, मैं कर सकती क्यों, क्योंकि मैंने इमेजनाइजेशन किया हुआ है, अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाया है कि मैं ये काम कर सकता, और इसे मैंने फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट किया था, मैंने ये भी नहीं कि मैंने प्रैक्टिस की और ऐसे। सो सपोज then ऐसा हो तब भी आप काम कर सकते हो, यानी कि जब आप कटिंग जैसी चीज़, एक चाकू ब्लाइंड फोल्ड होके चला सकते हो, तो और चीज़ें तो आप ऐसे ऐसे सपोर्ट लेके कर सकते हो ना। तो मैं पूरा खाना भी बना सकती हूँ, आंखों पे पट्टी बांध कर आप बांध दीजिए, मेरा खाना जलेगा नहीं, इतना मुझे कॉन्फिडेंस है। सो ये चीज़ कि लाइफ में आपके कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए, कैसी भी सिचुएशन आ जाए, आप अपने आप को डीमोटिवेट मत करिए, आप सब कुछ कर सकती हैं। तब ये पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड lady शेफ मैं हूँ जो मैंने वर्ल्ड में ये रिकॉर्ड बनाया है और मुझे मेडल एंड सर्टिफिकेट then मैं ऑल सोशल मीडिया उस पर एथराइड हो चुकी हूँ और अब कोई और आता है मेरे इसको बीट करने के लिए है। सो, आंखों पे पट्टी बांध कर ये किया। देन मैं एक हाथ से रोटी भी बेल लेती हूँ। ये सब मैं एक एग्जाम्पल मैसेज कि मेरा एक हाथ नहीं है और ये मैंने कैसे किया था आपको ये बताऊँ। एक बार मेरी बहुत तबीयत ख़राब हो गई थी, मुझे we go लगा था। सो मेरे एक हाथ में पूरा स्वेलिंग था और we go था, और दूसरे में जैसे मैंने कहा कि मैं अपने बच्चों को खाना खुद बना के खिलाती हूँ, तो मैं मैंने बोला कि अब मैं रोटी कैसे बेलूँ और मैं बारह बजे रात में बुलाऊँ किसको कि मेरे लिए रोटी बेल दो बच्चों के लिए।
तब मैंने एक हाथ से रोटी बेली और रियल में वो रोटी एक ही हाथ से आटा निकाला, एक हाथ से बेलन पकड़े, एक हाथ से पूरी रोटी बना के तवे पे सेकी। वो वीडियो भी कभी आप लोग से शेयर करूंगी बाद में। फिर मैंने ये बच्चों को दिखाया, student को, कि देखो हिम्मत नहीं हारनी, आप करके तो देखो।
एग्जैक्टली, क्योंकि कविता जी जैसे आपने ये बात बोली ना, क्योंकि आपने उस काम को सीखा नहीं, उस काम को जिया है।
जी बिल्कुल।
एग्जैक्टली. अगर कोई अपने काम से प्यार करता है और उस काम को वो सीखे नहीं, उस काम को जिए, तो वो चाहे सिचुएशन कैसी भी हो उस काम को कर सकता है।
तो मैं चाहूँगी कि दर्शकों को एक चीज़ लाइव में यहाँ पर दिखाऊंगी क्या किस तरह से, क्योंकि आज मुझे ये मौका दिया है रेडियो कनपुरिया ने, तो मैं thanks कहना चाहूँगी रेडियो कनपुरिया का कि आप सबके बीच आज मैं ये सारी चीज़ें शेयर कर रही हूँ और कर पा रही हूँ।
और आपने बिल्कुल ऑफ कोर्स बिल्कुल बिल्कुल। तो और कविता जी तो अपना ये हुनर दिखाएंगी ही, और साथ ही साथ मेरी भी आपसे ये गुजारिश है कि इनसे कुछ सीखिए, किसी भी काम से प्यार करिए और उसको जियो, उसे सिर्फ एक फॉर्मेलिटीज़ की तरह ना लो। वो काम है, जिस काम को जिया जाता है वो काम काम नहीं रहता, वो ज़िंदगी बन जाता।
बिल्कुल। आप ये मत सोचिए, मतलब काम को एक आप जैसे हम अपनी लाइफ में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें रखते वैसे ही रखिए। ये मत सोचिए कि यार सुबह उठ गए हैं, जॉब पे जाना है, यार अब इतने बजे आएंगे, ये करना नहीं।
हाँ।
जितना आप, मैं, मैं क्या आप कभी रील्स वगैरह देखिए, मैं अपने student को एकदम हैप्पीली वर्क कराती हूँ कि काम को कभी आप बर्डन सोचिए नहीं। और जिस दिन क्लास बंद कर दूँ तो बच्चे कहते हैं मैम और क्लास तो हम जाते तो हमें लगता है आज बंद होगी, मज़ा आ गया, क्लास ऑफ हो गई। अगर मैं क्लास ऑफ कर दूँ, student कहते हैं मैम क्लास क्यों ऑफ कर दी, क्योंकि मैं एक काम को उनको एक इंजॉयमेंट की तरह कराती हूँ ताकि उन्हें बर्डन ना लगे वो काम। तो अपने काम को इंजॉय की तरह करिए, उसे कभी बर्डन मत सोचिए। ये मत सोचिए यार कमाने के लिए तो करना ही है, नहीं, उसमें रम जाइए। वो एक किसी भी फील्ड का काम एक कला होती है। मेरी कुकिंग एक कला है, बनाने के बाद इसे प्रेजेंट करना है, जो नहीं भी खाता होगा वो भी खाएगा।
बिल्कुल।
सो हर काम एक आर्ट है, उसी को आप आर्ट समझकर उसको करिए। अब मुझे कुकिंग के साथ साथ देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, मुझे सिंगिंग, डांसिंग, एक्टिंग, एवरीथिंग पसंद है, स्केचिंग, ड्राइंग, पेंटिंग सब करती हूँ। तो आपके अंदर जो भी चीज़ है कहीं ना कहीं आपको वो आगे लेके जाएंगे, तो उन सब चीज़ों को बाहर निकालिए अपनी।
एग्जैक्टली, बिल्कुल। और इस womensday यही मैसेज है सारी महिलाओं के लिए कविता जी की तरफ से।
Radio Kanpuriya 90.0 FM. Radio Kanpuriya 90.0 FM. Radio, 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 radio.